स्टीमान्त दिले पितोरागड में भारत नेपाल सीमा पर दारचुला में शुक्रवार दे राद बादल पतने से धारचुला में भारी तपाही हुई है रविबार सुभा सियंपुशकर सिंधामेन हेलिकॉप्टर से धारचुला आपदा प्रभाविश शेत्र का हवाई में पिथोरागर से नेपाल को जोडने वाली काली नदी में भारी मात्रा में मलवा आने से पिथोरागर की दार्चुला के खूतिला में भारी नुकसान हुआ वहीं पहाडी में बरसाती पानी के साथ आया मलवा खई घरों में घुज गया आलम ये कि बावजार की सड़क भी मलवे से पट गई सड़क में पार्क के गए वाहन भी मलवे में दब गए साथ से में दो लोगों की मौत हो गई जबकि 11 लोग लापता बताय जा रहे हैं आपको बता दे नेपाल में बादल पटने से भारत की बाद तहसिल धार चूला में भारी नुकसान हुआ बादल पटने के बाद धार चूला तहसिल में भारी तबाही हुई साथ ही भारी बारिश से भारत और नेपाल को बाटने वाली काली नदी भी उपान पर है दौरान धाजूला, विधायक डीडी हाट, विधायक अल्मोरा, पितोरगर सांसद और पितोरगर डीम भी मौजूद रहे उन्होंने सेम धामी को शित्र में नुक्सान का ब्योरा दिया, सेम ने आपदा प्रभावितों को हर संभव सायता दियर ज्वाने का आश्वासन दिया, रहत एवं बचावकारे से संबंदत अधिकारियों को निर्देशित किया हैंके न्यूस की डेस्ट रिपोर्ट